हेलो गाइस, वेलकम बैक, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल BOTANYLECTURES में। गाइस आज के इस वीडियो में बात करेंगे natural system of classification. इसके पहले का जो वीडियो है हमने अपलोड किया था आर्टिफिशियल सिस्टम ऑफ classification, तो आई होप कि आप लोगों ने उस वीडियो को देख लिया होगा। अगर आपने नहीं देखा है तो उसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे दे रहे हैं, वहाँ पर आप जाइए, क्लिक कीजिए और देखिए, उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा, ठीक है। क्योंकि आर्टिफिशियल सिस्टम classification समझने के बाद ही आपको natural system of classification अच्छे तरीके से समझ में आएगा। एक बात आप ध्यान में रखिएगा, natural system of classification आप पढ़ेंगे उसके बाद ही जितनी भी फैमिलीज हैं उनका डिस्क्रिप्शन या उनका क्लासिफिकेशन आप आसानी से कर पाएंगे according to bentham hooker system of classification. Guys natural system of classification plant की नेचुरल कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स पर डिपेंड करता है, ठीक है। तो आइए देखते हैं, यहाँ पर बहुत सारे ऐसे साइंटिस्ट हैं जिन्होंने, अ, natural system classification दिया था, लेकिन यहाँ पर जो हम सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हर साल एग्जाम में पूछा जाता है, इतना आप समझ लीजिए हंड्रेड परसेंट में से अगर कहा जाए तो आप नाइन्टी परसेंट ये समझ लीजिए कि ये सिस्टम ऑफ classification आपके एग्जाम में आना ही आना है। इसलिए आप लोगों को करना क्या है, इस लेक्चर को अच्छे से देखना है और इसका नोट्स आसानी से आप अपने नोट्स नोटबुक में बना लेना है, ठीक है। क्योंकि आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट में से हमने कहा ना कि नाइन्टी परसेंट आने का एकदम पूरे के पूरे चांसेस हैं। तो आप लोग बिल्कुल भी टाइम वेस्ट मत कीजिए। चलिए आगे बात करते हैं bentham hooker system of classification. Bentham Hooker ये दो बड़े महान साइंटिस्ट हैं, इनका पूरा नाम है George Bentham and Joseph Dalton Hookers. ये दोनों महान साइंटिस्ट ब्रिटिश के रहने वाले थे और इन्होंने सबसे विश्व के सबसे बड़े बॉटनिकल गार्डन में रॉयल बॉटनिकल गार्डन क्यू, जो कि इंग्लैंड में लोकेटेड है, वहाँ पर वर्क किया था और अपना सिस्टम ऑफ classification वहीं पर इन्होंने दिया था अपनी पुस्तक में जेनरा प्लांटेरम में। यानी इनकी पुस्तक का नाम है जेनरा प्लांटेरम, उसी में इन्होंने ये सिस्टम ऑफ classification अच्छे से प्रस्तावित किया था, बनाया था या पब्लिश किया था, ठीक है। तो आप देख सकते हैं दोनों लोग की तस्वीरें भी यहाँ आपके सामने हमने रख दिया है। अ, जोसेफ डाल्टन हुकर के नीचे है और ऊपर है जॉर्ज बेंथम की तस्वीर है, आप इनको देख सकते हैं। आगे हम इनके सिस्टम ऑफ classification में थोड़ा सा प्रकाश डालते हैं यहाँ पे। The first part of Genera Plantarum, जो जेनरा प्लांटेरम का सबसे फर्स्ट पार्ट था वो अट्ठारह सौ बासठ ईस्वी में पब्लिश हुआ था और इसका लास्ट पार्ट जो था अप्रैल अट्ठारह सौ तिरासी ईस्वी में पब्लिश हुआ था, ठीक है। और दिए गए नीचे के जो टेबल है, टे-, टेबल नंबर फर्स्ट में कितने प्लांट इन्होंने बताए थे, कितने स्पीसीजें बताई थी, कितने फैमिलीज बताए थे, कितने आर्डर बताए थे, वो सारी चीज़ें अपने सिस्टम ऑफ classification के अकॉर्डिंग एक कॉन्सेप्ट यहाँ पर रखा गया है, इस चार्ट में, इस टेबल में रखा गया है। इसको थोड़ा सा आप लोग देख लीजिएगा, क्योंकि आप किसी भी कंपटीशन में अगर आप जाते हैं तो कंपटीशन लेवल में देखा जाए तो bentham hooker से इस चार्ट को अगर आप तैयार कर लेते हैं तो काफ़ी क्वेश्चन आपके फंस जाएंगे, ठीक है।
तो table first gives a summary of number of families, genera and species of flowering plants known at the time of publication of Genera Plantarum, although Bentham and Hooker system of classification was based, based on that of Candolle. De Candolle के क्लासिफिकेशन पर भी इनका बेस है और जो जनरल प्लांटेरम इनका पब्लिकेशन था उसी में ये पूरा पूरा प्लांट और फैमिलीज का डिस्क्रिप्शन इन्होंने दिया है। कितने फैमिलीज है, कितने जेनरा है, कितने स्पीसीज है, वो पूरा नीचे यहाँ पर डिस्क्राइब किया गया है। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पर देख लीजिएगा, डाइकॉटिलिडन को तीन क्लासेस में डिवाइड किया था, पॉलीपेटली, गैमोपेटली और मोनोक्लेमाइडी। पॉलीपेटली, गैमोपेटली एंड मोनोक्लेमाइडी। तो पहले आप इनको समझ लीजिए, डाइकॉटिलिडन, फिर बीच में रखा गया था जिम्नोस्पर्म्स एंड जिम्नोस्पर्मी और लास्ट में था मोनोकॉटिलिडन्स, ठीक है ना। तो चलिए देखते हैं पहले पॉलीपेटली। सबसे पहले पॉलीपेटली पे नज़र डालते हैं। दोस्तों जो पॉलीपेटली है इसमें टोटल आर्डर की बात करें तो बयासी आर्डर रखे गए हैं, या फिर इस आर्डर को यहाँ पर फैमिली टर्म भी यूज किया जाता है अकॉर्डिंग टू bentham hooker. इस आर्डर को और एक नाम दिया था इन्होंने, कोहार्ट टर्म यूज किया था, कोहार्ट, ठीक है। तो कोहार्ट कौन से साइंटिस्ट ने यूज किया था आप ध्यान दीजिएगा, बेंथम और हुकर ने आर्डर को कोहार्ट टर्म यूज किया था, ठीक है। अब इसमें नंबर ऑफ जेनरा की बात करें तो दोस्तों पॉलीपेटली के अंतर्गत 2610 जेनरा रखे गए हैं, 2610 ओवरऑल जेनरा रखे गए हैं, जिसके अंतर्गत जो स्पीसीज की संख्या है वो यहाँ पर दी गई है इकतीस हज़ार आठ सौ चौहत्तर टोटल नंबर ऑफ स्पीसीज इसके अंतर्गत रखी गई हैं। इतने जेनरा के अंतर्गत इतनी स्पीसीजें रखी गई हैं, ठीक है। नेक्स्ट अगला हो जाएगा गैमोपेटली। दोस्तों गैमोपेटली में टोटल 45 आर्डर रखे गए हैं, ठीक है। 45 आर्डर के अंतर्गत 2619 जेनरा रखे गए हैं, जिसके अंतर्गत चौंतीस हज़ार पाँच सौ छप्पन टोटल स्पीसीज हैं, इंक्लूडेड हैं, ठीक। आगे हम इसके आगे सबसे आखिरी में एक और आपको चार्ट हम दिखाएंगे अलग से, जिसमें कितनी फैमिलीज कितने, ए, किस क्लास के अंतर्गत रखी गई है, किस सीरीज के अंतर्गत कितनी फैमिलीज हैं, वो पूरा डिस्क्रिप्शन उस चार्ट में दिया गया है। तो उसको मैं आप, आपको आखिरी में दिखाऊंगा, ठीक है। पहले आप इसका एक कॉन्सेप्ट देख लीजिए, आपको लिखना कितना है एग्जाम में, आपको कितना लिखना है कि नंबर मिल जाए, ठीक। इस बात को भी मैं आपको बताऊंगा।
अगला हो जाएगा मोनोक्लेमाइडी। तो दोस्तों मोनोक्लेमाइडी में 36 ऑर्डर रखे गए हैं। कितने ऑर्डर? 36 ऑर्डर। और इसके अंतर्गत 801 जेनरा है, जिसमें ग्यारह हज़ार सात सौ चौरासी स्पीसीज इंक्लूडेड है। नेक्स्ट हो जाएगा जिम्नोस्पर्मी, जिसमें सिर्फ और सिर्फ तीन ऑर्डर या फैमिलीज रखी गई हैं, जिसके अंतर्गत जेनरा की संख्या 44 है। तो सबसे कम जेनरा और सबसे कम स्पीसीज कौन से ग्रुप में है, ये भी क्वेश्चन आता है bentham hooker से एग्जाम में, तो इसको भी आप ध्यान दीजिएगा। एक क्वेश्चन और आता है कि जिम्नोस्पर्म को bentham hooker ने कहाँ पे रखा है, तो बिटवीन डाइकॉट एंड मोनोकॉट के बीच में इन्होंने रखा है। इसको ध्यान दीजिएगा, इस बात को भूलिएगा मत आप लोग। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं मोनोकॉटिलिडन्स। दोस्तों मोनोकॉटिलिडन्स में 34 फैमिलीज है। उसके बाद 1495 जेनरा है और 18,576 स्पीसीज टोटल इंक्लूडेड है। अब टोटल ओवरऑल देखा जाए तो 200 फैमिलीज, कितनी फैमिलीज हैं? 200 फैमिलीज। ओके, सात हज़ार पाँच सौ उनहत्तर जेनरा है, संतानवे संतानवे हज़ार दो सौ पाँच स्पीसीज है। तो टोटल भी यहाँ पे काउंट करके रख दिया गया है इस चार्ट में, इसको भी आप लोग नोट कर लीजिएगा। अब कितना लिखना है कितना नहीं लिखना है इसके बारे में आप लोग हमारे साथ बने रहिएगा। लास्ट में मैं आपको क्लियर बता दूंगा आपको कितना लिखना है। अभी बहरहाल इस पर हम एक बार फोकस करते हैं। तो डाइकॉटिलिडन्स ध्यान दीजिएगा, डाइकॉटिलिडन्स में तीन क्लासेस रखे गए हैं, पॉलीपेटली, गैमोपेटली एंड मोनोक्लेमाइडी। अब उस क्लासेस के अंतर्गत हर एक क्लास में मोस्टली पॉलीपेटली के अंतर्गत तीन सीरीज डिवाइड की गई। कितनी सीरीज? थ्री सीरीज डिवाइड की गई हैं। सबसे बड़ा और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो फीचर इस फैमिली का, मीन्स इस पॉलीपेटली का, इस पॉइंट को आप ध्यान दीजिएगा, दिया कोरोला ऑफ डिस्टिंक्ट पेटल्स। जो पेटल होते हैं ना, मीन्स कोरोला जिसको बोला जाता है, वो डिस्टिंक्ट होते हैं, अलग अलग होते हैं, सेपरेट होते हैं। पोली मीन्स सब के सब फ्री होते हैं और अलग अलग टाइप के होते हैं, अलग अलग तरीके से होते हैं। इसमें ये कंडीशन हो जाएगा। तो एक पॉइंट ही आपको ध्यान रखना है, पॉलीपेटली में सभी पेटल्स फ्री होंगे और गैमोपेटली में सभी पेटल्स फ्यूज होंगे। वहीं मोनोक्लेमाइडी में सभी पेटल्स और सेपल्स दोनों एक जैसे दिखाई देते हैं, यानी आप कह सकते हैं ना एग्जैक्टली आपको पेटल्स समझ में आएगा ना एग्जैक्टली आपको सेपल्स समझ में आएगा। तो जाहिर सी बात है दोनों का कलर सेम होगा, या पेटल की तरह होगा या सेपल की तरह। तो इस कंडीशन में टर्म यूज किया जाता है टेपल्स यानी पेरियंथ। ओके, इसके बारे में हम आगे बात करेंगे, पहले अब इस पे देखते हैं। पहला सीरीज हो जाएगा इसके दोस्तों, इसमें थैलेमीफ्लोरी। गाइस फर्स्ट सीरीज हो जाएगा पॉलीपेटली की पहली सीरीज है, ध्यान दीजिएगा थैलेमीफ्लोरी, जिसमें पेटल्स जो होते हैं वो फ्री होते हैं। स्टेमेंस और पेटल्स का अरेंजमेंट कैसा होता है? हाइपोगाइनस, यानी फ्लावर का कंडीशन कैसा होता है? हाइपोगाइनस कंडीशन होता है। और दोस्तों हाइपोगाइनस कंडीशन में जो ओवरी होती है ना, हमेशा सुपीरियर होती है। इसको समझना, कैसे समझना है, आइए। एक ये हो गया, मान लीजिए हमने एक यहाँ पे आपको समझा दे रहे हैं, ये हो गया ओवरऑल गाइनीशियम का पार्ट, ठीक है, ऐसे समझिएगा। फिर से स्टिग्मा, स्टाइल, ओवरी, ओके। अब कैलिक्स और कोरोला और एंड्रोसियम अगर ओवरी के नीचे वाले पार्ट से यानी बेस से निकलता है यहाँ से, ठीक है, कोरोला हो गया, तो इस कंडीशन में जो ओवरी होती है सुपीरियर होती है और फ्लावर को बोलते हैं ऐसे फ्लावर को हाइपोगाइनस कंडीशंस। ओके, समझ गए ना। आगे बढ़ते हैं। तो आपको ध्यान देना है कि पेटल्स और स्टेमन का अरेंजमेंट कैसा होता है, हाइपोगाइनस कंडीशन होता है। दूसरा, it include following six order, इसके अंतर्गत कितने ऑर्डर रखेंगे ध्यान दीजिएगा। थैलेमीफ्लोरी में सिक्स ऑर्डर रखे गए हैं। अब हर एक ऑर्डर रटने की ज़रूरत नहीं है आपको, केवल पहला प्रिमिटिव ऑर्डर और एडवांस ऑर्डर हर ग्रुप का, हर सीरीज का। तो पहला ऑर्डर हो जाएगा रेनेल्स, आप रेनेल्स को याद कर लीजिए। उसके बाद आप लास्ट वाला याद कर लीजिए मालवेल्स, ठीक है, मालवेल्स में मालवेसी आ जाएगी और रेनेल्स में रेनेकुलेसी फैमिली आ जाएगी। ओके, ये आपके सिलेबस में भी है और यही आपको पढ़ना भी है। तो ये दो हो गए, दो ही आपको याद करना, बाकी के बीच में जो हैं कैरियोफाइलिनी और पेराइटेल्स, गुट्टिफ्रेल्स, पोलीगैलिनी, ये सब आप लिख लीजिएगा। और एग्जाम में अगर आपका छूटता भी है, नहीं भी याद आ रहा है तो कोई दिक्कत नहीं, आपको पहला और आखिरी याद होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट अगली सीरीज है गाइज डिसिफ्लोरी। दोस्तों डिसिफ्लोरी में पेटल्स एंड स्टेमेंस हाइपोगाइनस, यहाँ भी पेटल्स और स्टेमेंस हाइपोगाइनस कंडीशन में ही हैं। Okay, nectariferous disc surround the base of the ovary, ovary के बेस पर नेक्टरीफेरस डिस्क यहाँ पर छोटी सी पाई जाती है, ठीक है, जहाँ पर ओवरी होगी। ये एक एक्स्ट्रा हो जाएगा, दोनों में बस अंतर इतना ही है। तो याद कीजिएगा जितने भी ऑर्डर इसके अंतर्गत सब में नेक्टरीफेरस डिस्क पाई जाएगी। ओके, आगे बढ़ते हैं। इट कंटेन फॉलोइंग कोहार्ट, इसके अंतर्गत चार कोहार्ट रखे गए हैं। कितने कोहार्ट? चार कोहार्ट। पहला है जिरेनियल्स, पहला और आखिरी ही आपको याद करना है, जिरेनियल्स और सेपिंडेल्स।
नेक्स्ट हो जाएगा तीसरी सीरीज है कैल्सीफ्लोरी। तो यहाँ पर पॉलीपेटली की तीसरी और थर्ड सीरीज है कैल्सीफ्लोरी। तो दोस्तों कैल्सीफ्लोरी जो होती है इसमें petals and stamens perigynous conditions में होते हैं और, और सम टाइम एपिगाइनस कंडीशंस में होते हैं, ठीक है। अब ये पेरीगाइनस और एपिगाइनस क्या होता है इसको पहले समझ लीजिए, ध्यान दीजिएगा। देखिएगा कैलिक्स और कोरोला और स्टेमन ये बेस से ना निकल के बल्कि कहाँ से निकलते हैं, इस आधे वाले पोर्शन से निकलते हैं, यहाँ से। अगर यहाँ से निकलते हैं ना तो इसको बोलते हैं पेरीगाइनस कंडीशंस फ्लावर। और इस कंडीशन में जो ओवरी होती है सेमी इन्फीरियर होती है। एपिगाइनस कंडीशंस क्या है, सेम इसी का उल्टा थोड़ा सा। अब देखिए कैलिक्स कोरोला एंड्रोसियम ना बेस से निकलेगा ना हाफ से निकलेगा, बल्कि सबसे टॉप से, यानी ओवरी नीचे होगी और कैलिक्स कोरोला एंड्रोसियम ऊपर से निकलेंगे। तो इस कंडीशन में एपिगाइनस कंडीशन होता है और ओवरी जो होती है दोस्तों वो इन्फीरियर होती है, ठीक है ना। इसका वीडियो हमने पहले ही अपलोड कर दिया है, आपको केवल playlist ओपन करना है, एंजियोस्पर्म की एक playlist आपको मिल जाएगी या आपकी टैक्सोनॉमी की एक playlist मिल जाएगी या बीएससी सेकंड ईयर की आपको playlist मिल जाएगी। वहाँ पर जाएंगे, आपको मीन्स पुरानी playlist है लेकिन आपको ये सारी वीडियो डिटेल में बहुत अच्छे तरीके से एपिगाइनस पेरीगाइनस क्या है हमेशा के लिए डाउट इसका ख़त्म हो जाएगा। तो आपको playlist में जाना है और वहाँ पर इसको देख लेना, ठीक है ना। आगे बात करते हैं। It include five order, order R R cohort. इसके अंतर्गत पांच आर्डर रखे गए हैं। कौन कौन से आर्डर है? पहला आर्डर जो है उसको याद करना है और आखिरी वाले को। तो पहला आर्डर है यहाँ पर रोजेल्स, ठीक है, और आखिरी जो आर्डर है पैसिफ्लोरेल्स। तो यही दो आर्डर आप याद करिए, बहुत ज़्यादा इसमें परेशान होने की आपको ज़रूरत नहीं है। दो आर्डर याद करने बहुत ज़्यादा जरूरी है। Most primitive order of this series and most advance order of this series. Okay, next Gamopetalae. Guys, Gamopetalae means corolla of united petals, that means all petals in all group of orders jointed together. सभी कोरोला क्या होंगे यहाँ पर ज्वाइंट होंगे, एक दूसरे से जुड़े होंगे, फ्यूज होंगे, यूनाइट होंगे या यूनाइटेड बोलेंगे इसको। यानी कि अगर कोरोला फ्यूज है तो वो सब के सब किस में रखे जाएंगे, गैमोपेटली में। दोस्तों अब इसके अंतर्गत भी तीन सीरीज रखे गए हैं, थ्री सीरीज इंक्लूडेड है। फर्स्ट है इनफेरी। इस इनफेरी वाली सीरीज को बहुत अच्छे से ध्यान में रखिएगा क्योंकि इससे क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं। इनफेरी में जितने भी आर्डर हैं, हर एक आर्डर के अंतर्गत आने वाली जो फैमिलीज हैं वो सभी फैमिलीज इन्फीरियर ओवरी वाली होती हैं, सब में इन्फीरियर ओवरी पाई जाती है, समझ गए, इसलिए याद करना ज़रूरी है। ओके, पढ़ते हैं आगे। तो दोस्तों इसके अंतर्गत जो ओवरी होती है, यही एक करेक्टर, इसका एक एक करेक्टर सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे इसलिए रखा गया है कि केवल आपको एक ही करेक्टर अपने दिमाग में रखना है और इससे ज़्यादा आपको परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। जैसा यहाँ पे मैं बता रहा हूँ वैसे ही आपको डिस्क्राइब कर देना है अपनी नोट बुक में, और आपके एग्जाम में भी सेम एज सच ही उतार देना है। आपको इतने अच्छे मार्क्स मिलेंगे, कोई कटने के चांसेस नहीं रहेगी, इतना समझ लीजिएगा। ओके, तो दोस्तों यहाँ पर थ्री कोहार्ट रखे गए हैं। तो पहला कोहार्ट हो जाएगा रूबियल्स, रूबियल्स में रूबियसी फैमिली आपको पढ़ना है। दूसरा है कंपेनेल्स, कंपेनेल्स आपके कोर्स में नहीं है, लेकिन एस्टेरेल्स आपके कोर्स में है। एस्टेरेसी फैमिली इसके अंतर्गत आती है, या फिर आपको कह सकते हैं कंपोजिटिव फैमिली आती है, ठीक ना। तो आप इसको ध्यान दीजिएगा, पढ़ लीजिएगा। कुछ लोगों का कमेंट आ रहा था कि सर अब वीडियोज अपलोड आप नहीं कर रहे हैं, तो आपको बता दें कि हम अपलोड कर रहे हैं। ये पहले पेपर और सेकंड पेपर दोनों एक साथ हम वीडियोज अपलोड कर रहे हैं। तीन वीडियोज, तीन लेक्चर हमने पहले अच्छे खासे बीस से पच्चीस मिनट के नियर अबाउट, अ, बना करके पहले पेपर का अपलोड किए हैं, जिसमें टेरिडोफाइटा का हमने अपलोड किया, ठीक है ना। अब ती, ये तीसरा वीडियो है सेकंड पेपर का, दो वीडियो हमने पहले ही अपलोड कर दिया है सेकंड पेपर का, ये तीसरा है। तो इस चक्कर में बिल्कुल मत रहिएगा कि आप लोगों को जो वीडियो जो नहीं मिलेगा। किसी भी पेपर का हम अपलोड कर सकते हैं, आपके लिए जो इंट्रोडक्शन है वो ज़्यादा ज़रूरी है हर एक पेपर का। तो सबसे ज़्यादा फोकस करिए आप, इंट्रोडक्शन जो होता है वो ज़्यादा ज़रूरी है। तो यहाँ पर जब क्लासिफिकेशन आप पढ़ लेंगे तो आपको किसी भी फैमिली का डिस्क्राइब करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी, समझ रहे हैं ना। एक एक फैमिली भी आपके सामने हम लेके आएंगे। अब टेरिडोफाइटा का तीन वीडियोज हो चुका है, चौथा भी आएगा, पांचवा भी आएगा, हो सकता है उसके पहले हम जिम्नोस्पर्म भी स्टार्ट कर दें। तो ऐसे करके आता रहेगा वीडियो, उसमें घबराने की आपको ज़रूरत नहीं है, ठीक ना। चलिए, तो कंपोजिटिव फैमिली फ्लावर वाली फैमिली कही जाती है, ये इसी में आ जाएगी एस्टेरेसी में। हेट्रोमेरी दूसरी सीरीज हो गई हेट्रोमेरी। ओवरी सुपीरियर होती है इसमें, इसमें ओवरी कैसी होगी, सुपीरियर होगी, यानी कैलिस कोरोला एंड्रोसियम कहाँ से निकलेंगे, ओवरी के बेस वाले पार्ट से निकलेंगे, निचले पार्ट से निकलेंगे। स्टेमेन्स एज मेनी, स्टेमेन की जो संख्या होगी ढेर सारे हो सकते हैं। Are twice as many as corolla lobe, और एक कंडीशंस और है कि जो स्टेमेन्स होंगे वो कोरोला से जुड़े होंगे, ठीक है, कोरोला लोब से जुड़े होंगे। कार्पेल्स मोर देन टू, दो से अधिक कार्पेल की संख्या भी होगी, दो हो सकते हैं, तीन हो सकते हैं, चार हो सकते हैं, पाँच हो सकते हैं या मेनी हो सकते हैं। द थ्री कोहार्ट्स आर, इसके अंतर्गत तीन कोहार्ट रखे गए हैं। पहला कोहार्ट है एरिकेल्स, इसको याद कर लीजिए, और लास्ट वाला है प्रिमुलेल्स। तीन ही आर्डर रखे गए हैं, अब उस पर बहुत ज़्यादा जोर नहीं देना है।
अच्छा, एक बात और ध्यान दीजिएगा, 90% हमने कहा है कि हंड्रेड ये आएगा ही 100% में से, तो आपको एक ही काम ना है इसको एक ही काम है आपको इसको तैयार करने के लिए। क्या है, आप एक चार्ट लीजिए मार्केट से, उस चार्ट में जैसा यहाँ पर मैं बता रहा हूँ ठीक वैसे ही आपको उस पर उतार लेना है। और जहाँ पर रेगुलर आप रहते हैं, जिस कमरे में, जिस टेबल के आसपास आप बैठ के पढ़ाई करते हैं, वहीं पर इसको आप चस्पा कर लीजिए, आपका काम हो जाएगा, क्योंकि बहुत जल्दी ये तैयार हो जाएगा इससे, ठीक ना। तो ये काम जरूर कर लीजिएगा। अगर आपको लगता है bentham hooker एक बार में ऐसे तैयार हो जाएगा, कभी नहीं होगा, कभी नहीं। बिना bentham hooker system of classification के आप किसी भी प्लांट को जल्दी आइडेंटिफाई नहीं कर पाएंगे, इसलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कहीं आसपास आप जा रहे होंगे, कोई आपको नया प्लांट मिल जाता है तो उसको कैसे आप आइडेंटिफाई करेंगे? आप फ्लावर देख करके, स्टेम देख करके, तना देख करके ही बता सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको bentham hooker सिस्टम आना बहुत ज़्यादा कंपलसरी है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। तीसरी सीरीज जो बाइकार्पिलेटी का सबसे बड़ा फीचर है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट, कि इसमें कार्पेल की जो संख्या होती है दोस्तों वो सिर्फ और सिर्फ कितनी होती है, 2 होती है। That is very simple. ये सबसे ज़्यादा सिंपल, कोई भी प्लांट आप लीजिए, उसका सेक्शन कट कीजिए ओवरी का, अगर उसमें कार्पेल की संख्या 2 है तो आप, आप एकदम दिमाग में अपने बैठा लीजिए कि वो बाइकार्पिलेटी के अंतर्गत आएगा। इसलिए कह रहा हूँ कि bentham hooker सिस्टम याद करना ज़्यादा ज़रूरी है। आपको प्लांट को आइडेंटिफाई करने के लिए bentham hooker सिस्टम याद होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है ना। अगर आप पहली बार चैनल पर जुड़ रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और एक बार वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, सबके पास शेयर कर दीजिए, सबके पास ये वीडियो पहुंच जाए, ठीक है। बहुत सारे ऐसे कॉलेज हैं जहां पर अभी क्लासेस भी नहीं चल रही हैं, पढ़ाई बिल्कुल भी नहीं हुई है, लेकिन पेपर उनके होने वाले हैं जुलाई में। कुछ यूनिवर्सिटीज़ के पेपर हो भी गए हैं सेकेंड सेमेस्टर के, इतना तक हो चुका है, ठीक है। और दोस्तों जिनको नोट्स लेना होगा तो फर्स्ट पेपर, सेकंड पेपर, यानी ये जो पेपर मैं आपको पढ़ा रहा हूँ ना, थर्ड और फोर्थ में से फर्स्ट पेपर और फोर्थ पेपर कब का कंप्लीट हो चुका है, और थर्ड पेपर का जो नोट्स है वो भी जल्दी आपको मैं मीन्स लगभग अगर ज़्यादा से ज़्यादा टाइम लगेगा तो एक हफ्ते का टाइम लगेगा, उसके अंदर आपको ये अवेलेबल हो जाएगा, ठीक है, लगभग तैयार हो चुका है। और साथ ही साथ आपको सेकंड पेपर का ये जो पेपर मैं पढ़ा रहा हूँ इस पेपर का भी आपको नोट्स मिल जाएगा। बहुत लोगों ने नोट्स ले लिया फर्स्ट और फोर्थ पेपर का, तो आप लेट मत कीजिएगा। मार्केट में आप अगर आपको सीरीज मिल रही है आप सीरीज ले लीजिए, जहाँ से आपको सुविधा लगे वहाँ से आप अपनी पढ़ाई कीजिए। लेकिन मैं यही सजेस्ट करूँगा कि अगर इस नोट्स को आप लेते हैं तो आपको हमेशा ये काम करेगा। जब कहीं आप टीचर बनने जाएंगे, कहीं पे आप पढ़ाने जाएंगे तो भी ये नोट्स आपके काम आएगा, ठीक ना। आगे बढ़ते हैं।
तो दोस्तों इसके अंतर्गत चार आर्डर रखे गए हैं। पहला है जेंशियनल्स और लास्ट वाला है लैमियल्स। लैमियल्स में लेबिएटी फैमिली आ जाएगी और जेंशियनल्स में जो है सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट जो फैमिली है वो है सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट एपोसाइनेसी, एपोसाइनेसी जिसमें आपका सदाबहार आता है, ठीक है ना, कैथरांथस रोजियस आता है। उसके बाद बात करते हैं मोनोक्लेमाइडी। तो दोस्तों मोनोक्लेमाइडी में यहाँ पर पहले लिखा गया पेटल के बेसिस पर, नेचुरल बेस तो है ही, साथ ही साथ सबसे ज़्यादा फोकस किया था bentham hooker ने पेटल्स पे, ठीक है, पेटल्स के अरेंजमेंट, पेटल्स के प्रेजेंट, एब्सेंट, यूनाइटेड स्पेसेस पे इन्होंने क्लासिफिकेशन दिया था। तो यहाँ पर अब देखा जाए मोनोक्लेमाइडी में उन सभी आर्डर को, उन सभी सीरीज को रख दिया गया है जिसमें पेटल्स क्या था, टोटली एब्सेंट था। समझ गए ना। चलिए आगे बात करते हैं इसमें। Embryo curved round the endosperm, ovule usually one. Ovule जो यूजुअली होता है इसमें कितना होता है, एक होता है, ठीक है। एम्ब्रियो जो होता है कर्व होता है, मुड़ा हुआ होता है, है ना। Multi ovulatory, multi ovulatory aquatic form में, ठीक ना। एक्वेटिक मोस्टली इसके अंतर्गत जो प्लांट होंगे इन आर्डर और फैमिलीज के अंतर्गत जो भी प्लांट होंगे वो सब के सब एक्वेटिक होंगे, ठीक है, जली होंगे। न्यूमरस ओव्यूल, ओव्यूल की संख्या कैसी होती है, न्यूमरस होती है एक्वेटिक फॉर्म में, ध्यान दीजिएगा। अगला हो जाएगी सीरीज मल्टीओव्यूलेटरी, तीसरी हो जाएगी मल्टीओव्यूलेटरी, लेकिन टेरेस्ट्रियल फॉर्म में होगी, ठीक है ना, सभी टेरेस्ट्रियल होंगे। न्यूमरस ओव्यूल इसमें भी होंगे बट टेरेस्ट्रियल फॉर्म में होंगे। दोनों में बस इतना ही अंतर है, एक एक्वेटिक होती है, दूसरी टेरेस्ट्रियल होगी। अगला हो जाएगा फोर्थ नंबर पे माइक्रो एम्ब्रियो। एम्ब्रियो जो होता है very small in conspicuous endosperm, ठीक है ना, स्मॉल होता है एम्ब्रियो। अगला हो जाएगा Daphnales, ovary usually with one carpel and single ovule, एक कार्पेल होता है और एक सिंगल ओव्यूल होता है डेफनेल्स में। नेक्स्ट हो जाएगा एक क्लेमाइडोस्पोरी। एक क्लेमाइडोस्पोरी में जो ओवरी होती है यूजुअली इंफीरियर होती है, इसके अंतर्गत जो ओवरी होगी वो सब कैसे होगी, इंफीरियर होगी। Unilocular and one two three ovule, एक से लगभग कितने ओव्यूल होते हैं, तीन ओव्यूल होते हैं। ओके, सिक्स नंबर पे, सॉरी सेवन्थ नंबर पे जो सीरीज है यूनिसेक्सुअल्स। यूनिसेक्सुअल्स जो होती है फ्लावर जिस जितने भी होंगे सब लगभग कैसे होंगे, इसके अंतर्गत यूनिसेक्सुअल होंगे। तो देखिए सीरीज के नाम से ही पता चलता है कि इसके अंतर्गत जितने यूनिसेक्सुअल वाले लगभग इसी के अंतर्गत होंगे, ठीक ना। Ordines anomaly, the families of uncertain relationship were placed in this series, जिनका कोई रिलेशनशिप एक दूसरे से बहुत ज़्यादा नहीं है वो सभी फैमिलीज इसके अंतर्गत रख दी गई हैं, ठीक। तो ये आठ सीरीज टोटल मोनोक्लेमाइडी में रखे गए हैं। इस तरीके से पॉलीपेटली गैमोपेटली, मोनोक्लेमाइडी, डाइकॉटिलीडन का समाप्त हो जाता है। ठीक, आगे है जिम्नोस्पर्मी। जिम्नोस्पर्मी में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, उसको केवल आप ऐसे लिख दीजिएगा जिम्नोस्पर्मी, कोई दिक्कत नहीं, इसका अंदर तक क्लासीफाई करने की कोई ज़रूरत नहीं। ओके, आखिरी में है मोनोकॉटिलीडन्स, इस पर फोकस करने की ज़रूरत है। इसमें लगभग सात सीरीज रखी गई हैं, सेवन सीरीज इंक्लूडेड हैं। फर्स्ट सीरीज हो जाएगा माइक्रोस्पर्मी, मोनोकॉटिलीडन का है, ध्यान दीजिएगा, और इंफीरियर ओवरी होती है और साथ ही साथ जो सीड होता है वो स्मॉल होता है। इपिगाइनी, अगला हो जाएगा epigyny, ovary usually inferior, seed large. Ovary जो होती है वो इंफीरियर होती है और सीड कैसा होता है, लार्ज होता है, बड़ा होता है, ठीक ना। अगला है कोरोनरेई। कोरोनरेई में पेरियंथ पेटलॉइड होता है, पेटल की तरह कैलिक्स दिखाई देगा, इसलिए पेटलॉइड टर्म यूज किया गया है। ओवरी सुपीरियर होती है, ठीक है। यहाँ तक अभी पहला और दूसरा जो था इंफीरियर ओवरी वाले थे और तीसरे में सुपीरियर ओवरी आ गए, ध्यान दीजिएगा। आगे हम बात करेंगे इसमें फोर्थ नंबर पे। तो दोस्तों फोर्थ नंबर पे है कैल्सिनी। कैल्सिनी में पेरियंथ जो होता है सिप्लॉइड होता है, इसके पहले वाले में पेटलॉइड था, यानी जब कैलिक्स पेटल की तरह दिखेगा तो पेटलॉइड बोलेंगे, और जब कोरोला सेपल की तरह दिखेगा तो सेपलॉइड बोलेंगे। दोनों में बस यही डिफरेंट है, ठीक ना, ध्यान दीजिएगा। ओवरी सुपीरियर यहाँ भी है, यहाँ भी सुपीरियर, यहाँ भी सुपीरियर, अंतर सिर्फ पेटलॉइड और सेपलॉइड का है। ओके, नेक्स्ट नुडिफ्लोरी। गाइस जो नुडिफ्लोरी है perianth mostly lacking, mostly perianth भी एब्सेंट होता है यहाँ पर, गजब बात। उसके बाद ओवरी सुपीरियर होती है, जो ओवरी है वो दोस्तों सुपीरियर होती है, ठीक ना। सीरीज सिक्स नंबर पे एपोकार्पी, कार्पेल्स फ्री होते हैं, यहाँ पर कार्पेल्स जो होंगे वो सब के सब फ्री होंगे। अगला हो जाएगा सेवन नंबर पे ग्लूमेसी। ग्लूमेसी में पेरियंथ स्मॉल होता है, स्केली लाइक यानी स्केली लीफ लाइक, बहुत स्मॉलेस्ट पेरियंथ यहाँ पर पाया जाएगा, आरवर कैफी, ठीक है। इस तरीके से bentham hooker system of classification complete हो गया। जितना हमने बताया उतना ही आपको करना है एग्जाम में, इससे हट के इससे ज़्यादा कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं, सिस्टम यही होना चाहिए करने का, ठीक ना। एक चार्ट बना करके जैसे यहाँ नीचे दिया गया है इस तरीके से आप करते हैं तो भी आपको नंबर मिलेगा, लेकिन अगर आप करेक्टर बताते हुए डिस्क्राइब करते हैं तो बेहतर तरीके से आपको मार्क्स मिलेंगे, ठीक ना। अब ये जो चार्ट यहाँ पे रखा गया है इसको एक बार देख लीजिए।
यहाँ पर जो चीज़ें छूट गई हैं आपको डिटेल मिल जाएंगी। जैसे पॉलीपेटली होगी, सब क्लास पॉलीपेटली, सीरीज तीनों यहाँ रखे गए हैं, थैलेमिफ्लोरी, डेसीफ्लोरी और कैल्सीफ्लोरी। इसमें जो आर्डर है सभी आर्डर सिक्स आर्डर के बारे में डिस्क्राइब किया गया है, उसके अंतर्गत कौन कौन सी फैमिलीज है उसको भी बता दिया गया है, कितनी फैमिलीज है वो भी बता दिया गया है। तो आप ऐसे में कितनी फैमिली किस आर्डर के अंतर्गत रखी गई है आप देख सकते हैं। जैसे आपको यहाँ पे हम दिखा दे रहे हैं, थैलेमिफ्लोरी में आर्डर है रेनेल्स, पहला आर्डर हो जाएगा रेनेल्स आर्डर। फैमिलीज कौन कौन सी है, रेनिकुलेसी, मैग्नोलिएसी और एनोनेसी, ठीक, इस आर्डर के अंतर्गत टोटल पांच फैमिलीज रखी गई हैं, लेकिन तीन यहाँ पर एग्जाम्पल दे दिया गया है। अगला आर्डर हो जाएगा पैराइटेल्स। फैमिलीज इसके अंतर्गत देखिए पेपावरेसी, क्रूसीफेरी और कप्रेडेसी, सिक्स आर्डर हैं इसके अंतर्गत, लेकिन यहाँ पर कुछ फैमिलीज के नाम यहाँ पे आपको बता दिया जा रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से आप स्क्रीनशॉट, एक स्क्रीनशॉट आप ले लीजिए बड़ा सा, यहाँ पर एक सेकंड रुक जाइएगा और इस तरी-, ऐसे स्क्रीनशॉट लीजिएगा कि सब के सब आ जाए यहाँ पे, ठीक ना, और अच्छे से ड्रा कर लीजिएगा इसको। और जूम भी करके हम आपको यहाँ पर थोड़ा दिखा दे रहे हैं ताकि आप लोग इसको अच्छे तरीके से नोट कर लीजिए। ऐसे कुछ इस तरीके से सभी आ जाएंगे इसके अंतर्गत। अब बीच में आ जाइए यहाँ पर, अ, जिम्नोस्पर्मी दिया गया है, उसको ज़्यादा डिस्क्राइब नहीं किया गया है। गैमोपेटली में तीन सीरीज है, तीनों सीरीज का यहाँ दिया गया है ऑर्डर, फैमिली सब लिखी गई हैं, टोटल लिख दिया गया है। आप बहुत अच्छे तरीके से याद कर सकते हैं। ये मोनोक्लेमाइडी का हो गया, ये लाइन पूरा, और ऐसे एट सीरीज हो गया ना। और लास्ट में हो जाएगा यहाँ पर मोनोकॉटिलिडन का सात सीरीज, सेवन सीरीज है, सात फैमिलीज, दो फैमिलीज सब में दिया गया है हर आर्डर में, हर सीरीज के अंतर्गत। I hope कि आप लोगों को काफ़ी मज़ा आया होगा, काफ़ी आप लोगों ने एंजॉय किया है। तो इस तरीके से इस वीडियो को फटाफट सबके पास शेयर कर दीजिएगा और एक लाइक तो बनती ही है। ऐसे ही आपके पास और भी वीडियोज आता रहेगा, दोस्तों मित्रों के पास वीडियो आप शेयर करते रहिए, थोड़ा सा हौसला बढ़ाते रहिएगा, क्योंकि आप लोग थोड़ा सा शेयर कम करते हैं इसलिए व्यूज कम आता है हमारे पास ना। और कुछ यूट्यूब भी धोखा दे रहा है, तो यूट्यूब तो धोखेबाज है ही। धन्यवाद आप सभी का इस वीडियो में बहुत बहुत।